परी की जादुई ड्रेस। हेलो दोस्तों, आज जो मैं आपको कहानी सुनाने जा रही हूँ ये कहानी है परी की जादुई ड्रेस की कहानी। तो चलिए दोस्तों, कहानी की शुरुआत करते हैं। किसी परीलोक में एक खुशी नाम की परी रहती थी। खुशी परी रानी परी की बेटी थी और रानी परी उससे बहुत प्यार करती थी। उसी परीलोक में दो परियां, जिनका नाम तारा परी और क्यारा परी था, वह दोनों खुशी परी से जलती थी क्योंकि रानी परी ने खुशी परी को जादुई ड्रेस दी थी जिसके साथ उसे बहुत सारी जादुई शक्तियां भी मिली थी। एक दिन तारा परी क्यारा परी से कहती है, क्यारा परी, मेरे पास एक प्लान है जिससे वह जादुई ड्रेस रानी परी खुशी परी से लेकर हमें दे देंगी।
अच्छा, पर कैसे?
हम किसी तरह खुशी परी को पृथ्वी पर भेज देते हैं और रानी परी ने कहा है कि जो भी परी पृथ्वी पर जाएगी उसे बहुत ही कठोर सजा मिलेगी।
हाँ ठीक है।
फिर जब रात में खुशी परी सो रही थी तो दोनों परियां मिलकर खुशी परी को उठा लेती हैं और वहां से चली जाती हैं और पृथ्वी पर पहुंच जाती हैं। वहां काफी बारिश हो रही थी और उसी बारिश में दोनों परियां खुशी परी को डालकर वहां से चली जाती हैं। फिर सुबह दोनों परियां रानी परी के पास जाती हैं और कहती हैं,
रानी परी, आपने हम सबको पृथ्वी पर जाने से मना किया था, फिर भी खुशी परी पृथ्वी पर गई।
क्या तुम लोग ये क्या कह रहे हो? ऐसा कभी नहीं हो सकता, वह ऐसा कभी नहीं करेगी, मैं उसे अच्छी तरह से जानती हूँ।
रानी परी, अगर आपको यकीन नहीं हो तो आप हमारे साथ चलिए।
फिर दोनों परियां रानी परी को लेकर पृथ्वी पर पहुंच जाती हैं। रानी परी, वो देखिए, वो रही खुशी परी। रानी परी बहुत ही गुस्से में आ जाती है। खुशी परी, तुमने मेरे साथ इतना बड़ा धोखा किया? नहीं रानी परी, मैंने कुछ नहीं किया है, मुझे तो पता भी नहीं मैं पृथ्वी पर कैसे आ गई। झूठ बोल रही हो, और वो भी इतना बड़ा। मैं तुमसे ये जादुई ड्रेस लेती हूँ और तुम्हारी सजा ये है कि तुम हमेशा इंसानों के रूप में पृथ्वी पर रहोगी। पर माँ, मैंने जो कह दिया वो कह दिया। रानी परी खुशी परी की एक भी नहीं सुनती और उससे वह जादुई ड्रेस ले लेती हैं और क्यारा परी को दे देती हैं और वहां से चली जाती हैं। खुशी परी बहुत ही दुखी हो जाती है और उसी जंगल में एक झोपड़ी में रहने लगती है। काफी समय बीत जाने के बाद एक दिन खुशी परी जंगल में फल ढूंढ रही थी, तभी उसे एक पुराना ड्रेस पड़ा हुआ दिखाई देता है। वह ड्रेस के पास जाती है और वह जैसे ही उसे हाथ लगाती है, वह ड्रेस एक बहुत ही खूबसूरत जादुई ड्रेस के रूप में बदल जाता है।
तुम्हारे साथ जो भी हुआ है उस सब की जिम्मेदार तारा परी और क्यारा परी है। मैं एक जादुई ड्रेस हूँ और मुझे सब पता चल गया है। तुम वापस परीलोक में जाओ, पर मेरे पास जादुई शक्तियाँ नहीं हैं। तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हें कुछ जादुई शक्तियाँ देता हूँ।
फिर वह जादुई ड्रेस खुशी परी को कुछ जादुई शक्तियाँ देता है। खुशी परी वहाँ से गायब हो जाती है और परीलोक में पहुँच जाती है और सारी बात रानी परी को बताती है। रानी परी दोनों परियों को बहुत ही कठोर सजा देती हैं और खुशी परी से माफी मांगती हैं। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो हमारे video को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। मॉडर्न ज्वेलरी वाली बहू। हेलो दोस्तों, आज जो मैं आपको कहानी सुनाने जा रही हूँ ये कहानी है मॉडर्न ज्वेलरी वाली बहू की कहानी। तो चलिए दोस्तों, कहानी की शुरुआत करते हैं। ऋचा परी अपनी माँ के साथ रहती थी। ऋचा परी के पिताजी की कई साल पहले हार्ट अटैक में उनकी मौत हो चुकी थी। ऋचा परी की माँ दूसरों के घरों में काम करके ऋचा परी को पढ़ाती थी। ऋचा परी का सपना था कि वह मॉडलिंग करे। कुछ समय के बाद आखिरकार ऋचा मॉडल बन गई और फिर कई सालों बाद ऋचा परी की शादी शहर में रहने वाले एक लड़के से हुई। ऋचा परी कुछ दिनों तक तो ठीक से रही। फिर एक दिन ऋचा परी ने मॉडर्न और स्टाइलिश कपड़े पहने। उसका ये रूप देखकर उसकी सास बोली, बहू ये सब क्या है? तूने ये कैसे कपड़े पहने हैं? जा और जाकर कपड़े चेंज कर। नहीं माँ जी, मैं आज से मॉडलिंग करूंगी। ठीक है, तुझे जो करना है वो कर, पर तूने ये जो इतने सारे गहने पहने हैं इन्हें तो उतार दे। अगर किसी चोर उचक्के ने देख लिया तो ये सारे गहने लूट लेगा और तेरी जान को भी खतरा हो सकता है। माँ जी, मुझे आपकी बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता है। मुझे जो करना होगा मैं वही करूंगी। मैं जा रही हूँ, हटिए मेरे सामने से। ऋचा परी वहाँ से चली जाती है। हे भगवान, पता नहीं इसे क्या हो गया है। लगता है इसका दिमाग ही फिर गया है, पता नहीं इसका क्या होगा। इसी तरह ऋचा परी हर रोज मॉडलिंग के लिए जाती। इस सब से ऋचा परी की सास बहुत ही परेशान हो चुकी थी और ऋचा परी का पति विशाल कुछ दिनों के लिए बिजनेस के लिए शहर से बाहर गया हुआ था। फिर एक दिन दोनों मार्केट जा रही थी, तभी वहाँ एक चोर आया और बोला,
ए लड़की, चुपचाप अपने सारे गहने मुझे दे दे, नहीं तो तू अपनी जान से हाथ धो बैठेगी।
माँ जी ये सब क्या हो गया, कुछ कीजिए ना माँ जी।
मैंने तुझसे पहले ही कहा था कि इतने सारे गहने पहनना खतरनाक हो सकता है, पर तूने तो मेरी बात मानी ही नहीं। मैं कुछ नहीं कर सकती, अब एक ही रास्ता है, चुपचाप यहाँ से निकल लेते हैं, इसी में भलाई है। फिर दोनों वहाँ से भागने लगती हैं। तभी अचानक ऋचा परी का पैर फिसल जाता है और वह नीचे गिर जाती है। वह चोर ऋचा परी के पास आता है। उसकी ज्वेलरी निकालने के लिए वह आगे बढ़ा, तभी वहाँ दोनों का पालतू डॉगी आ जाता है। उसे देखकर चोर डर जाता है और वहाँ से उल्टे पैर भाग जाता है। दोनों घर आती हैं। बहू, अब तो तुझे सबक मिला ना, मैंने तुझसे पहले ही कहा था कि बाहर इतनी ज्वेलरी पहनकर जाना बिल्कुल भी ठीक नहीं होगा, पर तू मेरी बात सुने तब ना। आज तो हमारे डॉगी ने बचा लिया, पर कल को पता नहीं क्या होगा।
मुझे माफ कर दीजिए माँ जी, सब मेरी ही जिद के कारण हुआ है, पर आज के बाद ऐसा कभी नहीं होगा। प्लीज मुझे माफ कर दीजिए।
फिर उसकी सास ऋचा परी को माफ कर देती है और फिर दोनों खुशी खुशी रहने लगती हैं। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी है तो हमारे video को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें।